हे गाइस तो आज मैं आ गई हूँ Swiss beauty के लिप स्वॉचेस लेके। ये जो है ना, ये उनका lip crayon के सेक्शन में से ये बिल्कुल नॉन ट्रांसफ़र है, बहुत ही क्रीमी है। मेरे पास सिर्फ़ लाइक फोर शेड्स है अभी फ़िलहाल, पर I am thinking of buying more because मुझे ये काफ़ी पसंद आए हैं। लाइक like, दो मैंने इनमें से यूज़ कर लिया है और दो मैं आपके सामने खोलूँगी मैं देखूँगी कैसे है कलर्स मुझे काफ़ी पसंद है मैंने न्यूडिश काइंड ऑफ़ लिया है you know peachy nude और एक पिंक न्यूड है और एक ब्राउन न्यूड है और एक रेड है जो कि काफ़ी सुंदर है मुझे तो काफ़ी पसंद आया। ये वैसे तो ये रिटेल करती है like two ninety nine rupees का पर मुझे ये काफ़ी सस्ता मिला। मैंने ये कुछ मैंने एक शायद शेड जो है वो नायका से लिया जो टू ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का पड़ा और बाकी मैंने फेसबुक से लिया है वो भी ऑथेंटिक सेलर से लिया है तो मुझे कुछ अराउंड वन नाइन्टी रुपीज़ का मिला है। मैं सारा जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर दे दूँगी। सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कर लीजिएगा। इसमें थ्री ग्राम्स ऑफ़ प्रोडक्ट है ये मेड इन ताइवान है। तो चलिए ज़्यादा और बकबक नहीं करते हैं और आगे बढ़ते हैं स्वॉचेस की तरफ़। ये ऐश रेड शेड है, ये ना बहुत ही प्यारा सा एक डीप रेड शेड है, इसका कोई अंडरटोन नहीं है, ये परफेक्ट जो रेड शेड होता है ना वो वो है। इसको मैंने बिना मेकअप, ये सारे स्वॉचेस मैंने बिना मेकअप के किए हैं। तो देखिए कितना ब्राइटन अप कर देता है इंस्टेंटली आपके फेस को, बहुत ही प्यारा सा एक शेड है। हर स्किन टोन पे, मैक्सिमम स्किन टोन पे ये बहुत अच्छा लगेगा। मुझे ये काफ़ी पसंद है, this is one of my favourite shades from Swiss Beauty. बहुत कंफर्टेबल है, वन स्वाइप पिगमेंटेशन है इसका, एकदम मैट हो जाता है, मैंने पहले भी कहा है, बहुत ही प्यारा सा शेड है। लाइक like, ये शेड तो मैं सबको रेकमेंड करूँगी, लाइक like, सबको, बहुत प्यारा सा शेड है, आप इसको ज़रूर ट्राई आउट कीजिए, अगर अच्छा लगता है तो मुझे ज़रूर बताइए। और ये इसका जो प्राइस रेंज है ना वो भी बहुत ही कम है, जो मैंने आपको पहले ही बताया है। ये भी लाइक ये बहुत ही अच्छे प्राइस रेंज में आता है, ऐसे क्वालिटी का लिपस्टिक, और बहुत इजीली माइसलर वाटर से ये रिमूव भी हो जाता है, ऑयल से नहीं होगा पर अच्छे से। ये आर्टिस्ट न्यूड शेड है, ये बहुत ही सुंदर सा न्यूड पिंक शेड है विथ मॉवी अंडरटोन्स। मुझे ये कलर काफ़ी पसंद है। लाइक ये अगर आप medium to fair skin tone के हो ना तो ये आप पे बहुत ही अच्छा लगने वाला है। रिच स्किन टोन को ये थोड़ा सा वॉश आउट कर सकता है, पर अगर आप एक डीप लिप लाइनर से इसको पेयर अप करोगे तो ये आप पे काफ़ी अच्छा लगेगा। बहुत ही सुंदर से ग्लाइड ऑन हो जाता है लिप्स पे। मैंने ये बिना मेकअप के अप्लाई किया हुआ है, फिर भी आप देख सकते हो ये बिल्कुल भी मुझे वॉश आउट नहीं कर रहा है, बल्कि बहुत ही प्यारा लग रहा है ये। You know इसमें पिंक अंडरटोन ज़्यादा है, न्यूड से ज़्यादा ये मुझे पिंक लगता है, म्यूटेड डस्टी रोज पिंक जिसको बोलते हैं ना, वो बहुत ही सुंदर है, मुझे ये काफ़ी पसंद है। ये मैं एवरीडे बेसिस पे भी लगा सकती हूँ, you know एंड अगर मैं हैवी आई मेकअप करती हूँ तो उसके साथ भी ये बहुत ही सुंदर तरीके से पेयरअप होता है। ये आ, बिल्कुल नॉन ट्रांसफ़र है आप देख ही सकते हैं। Do try this out this is brownie point ये जो है ना ये एक परफेक्ट न्यूड शेड है मेरे लिए। ब्राउनी अंडरटोन है इसका विथ पीची नोट्स बहुत सुंदर है। लाइक ये ना एकदम परफेक्ट लाइक न्यूड है मेरे स्किन टोन के लिए। ये एक नया है। लाइक मैंने आज ही इसको ट्राई किया ये shade and I instantly fell in love with it अगर आप मेरे स्किन टोन के अराउंड हो ना, या तो मुझसे लाइट हो या थोड़े से डीप हो तो भी ये आप पे बहुत सुंदर लगेगा। अगर आप डीपर स्किन टोन के हो तो आप एक डार्क लिप लाइनर के साथ इसको पेयर अप कर सकते हो। बहुत ही प्रिटी लगने वाला है। इसमें ना पीच का अंडरटोन ज़्यादा है और ब्राउन का थोड़ा कम है, पर ये शेड ओ my God मुझे बहुत पसंद आया। Like can you can you just see this like ये इंस्टेंटली ना फेस को ब्राइटन अप कर देता है। मैंने बिना मेकअप के लगाया हुआ है, फिर भी आप देख सकते हो ये फेस को कितने सुंदर तरीके से ब्राइटन अप कर देता है। बिल्कुल बिल्कुल किस प्रूफ है, बिल्कुल भी ट्रांसफ़र नहीं करता, आप देख सकते हैं। ऐसे ही वीडियोस के लिए do subscribe bye bye this shade is chocobar ये एक प्रॉपर ब्राउन शेड है मेरे लिए और अगर आप डीपर स्किन टोन के हो तो ये आपके लिए एक perfect like perfect nude shade होने वाला है। ये जो शेड है ये बहुत ही यूनिवर्सल शेड है। ये सब पे अच्छा लगता है। आप लाइट स्किन टोन के हो मीडियम के हो वेटिश हो या डार्क हो, कुछ भी हो, ये आप पे अच्छा लगने ही वाला है। लाइक स्किन टोन के हिसाब से ये कलर वेरी करता है, पर बहुत ही प्यारा सा ये ब्राउन शेड है। मुझे काफ़ी पसंद है। लाइक आप देख सकते हो कितना प्यारा शेड है ये। लाइक ये मैंने बेयर फेस पे लगाया हुआ है, बिल्कुल भी मैंने मेकअप नहीं लगाया हुआ। आप देख सकते हो कितने सुंदर तरीके से ये मेरे स्किन को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। बहुत ही सुंदर है you know आप मेकअप करो या ना करो, आप जस्ट ये शेड लगा के आप निकल सकते हो। ये you know ये every every day kind of brown है, बहुत डीप ब्राउन नहीं है, एकदम ग्रंजी काइंड ऑफ़ नहीं है, पर एवरी डे काइंड ऑफ़ है, बहुत सुंदर है। Do try this out and subscribe. So guys I hope आपको ये लिप स्वॉच वीडियो अच्छा लगा होगा। मुझे बताइएगा आपको इनमें से कौन सा शेड अच्छा लगा। मेरा फेवरेट शेड तो ऐश रेड है एंड चौकोबार है जो मैंने अभी इस वक्त लगा के रखा है। काफ़ी क्रीमी टू अप्लाई है और बहुत ही जल्दी ये ना एकदम ड्राई मैट हो जाता है। ट्रांसफ़र प्रूफ है किस प्रूफ है, बहुत प्यारा इसका फिनिश है। एंड जो प्राइस पॉइंट पे ये मिल रहा है ना गाइस ये बहुत ही हाई एंड ब्रांड्स को टक्कर देने वाला लिपस्टिक है। सो गाइस अगर वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपसे मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो पे। Till then bye bye guys ये दोनों शेड ना मुझे बाद में रिसीव हुआ है तो फिर मैं इसको बाद में ऐसे अटैच कर दे रही हूँ वीडियो के साथ। ये जो शेड है, ये है प्लम पर्पल विलन बहुत ही काफ़ी डार्क सा एक पर्पल शेड है, जो कि बहुत सुंदर लगता है। किसी भी एज ग्रुप के लोग इसको बहुत ही अच्छे तरीके से कैरी कर सकते हैं और वेस्टर्न इंडियन हर तरीके के आउटफिट के साथ भी बहुत अच्छे से आता है। हर स्किन टोन को ये मैच करता है।
बहुत स्मूथली ग्लाइड होता है हर लिपस्टिक लाइक हर Swiss beauty की लिपस्टिक की तरह बहुत ही पिगमेंटेड है। क्योंकि ये डीप कलर है ना तो आपको ये थोड़ा सा लेयर आउट करना पड़ेगा इसका फुल पिगमेंटेशन के लिए। और वंस ये ड्राई हो जाएगा आपके लिप्स के ऊपर तो ये बिल्कुल भी नॉन ट्रांसफ़र बन जाएगा। मुझे ये कलर बहुत पसंद है like I love wearing these kind of grungy colours अगर आपको भी पर्पल कलर पसंद है तो इस शेड को आप ज़रूर ट्राई आउट कर सकते हो और कैसा लगता है शेड मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा। ये जो शेड है ना, ये one of the most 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 favourite shades काफ़ी लड़कियों को ये कलर पसंद है। मुझे भी पर्सनली बहुत पसंद है। मैं, मैंने ये क्योंकि बिना मेकअप के किया हुआ है तो ये मुझे थोड़ा सा ओवर पावरिंग लग रहा है, पर विथ मेकअप ये काफ़ी पसंद लग, पसंद आता है मुझे। ये है प्लम पिक ये बहुत ही सुंदर सा एक प्लमी पर्पली पिंक शेड है। एक डीप फूशिया कलर आप इसको बोल सकते हैं। मुझे तो बहुत ही बबली सा एक शेड लगता है और मैं एक इसे किसी भी ओकेशन में पहनना बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ। ये स्किन टोन को वैसे तो you know brighten out कर देता है, पर क्योंकि इसको मैंने बिना मेकअप के लगाया हुआ है तो ये मुझ पर थोड़ा सा you know बहुत ज़्यादा भड़कीला लग सकता है आपको। पर आप इसका स्वॉच देखिए कितना कितना प्यारा कलर है। और वन स्वाइप पिगमेंटेशन आपको यहाँ पे मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और इस, ये ये इतना प्यारा सा कलर है इसको लेयरिंग की भी ज़रूरत नहीं है। अगर।